नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के उन विद्यार्थियों के लिए जो पढ़ रहे हैं कक्षा बारह में और जिनके पास है चित्रकला विषय। तो दोस्तों, चित्रकला विषय का चैप्टर नंबर चार दक्षिणी चित्र शैलियों पर ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ। इसके अंदर आप देखेंगे इम्पोर्टेंट इस चैप्टर से रिलेटेड पचास क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि बाकी चैप्टर्स की वीडियोस भी आप तक पहुंच जाएं। ठीक है बेटा, तो शुरू करते हैं आपके चैप्टर से संबंधित कुछ लघु उत्तरात्मक प्रश्न को। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है बेटा यहाँ पर आपके लिए कि अहमदनगर चित्र शैली में तारीफ हुसैन शाही ग्रंथ किस शासक के समय चित्रित किया गया? तो बेटा ये चित्रित किया गया निजाम शाह प्रथम के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, बीजापुर चित्रशैली का विकास किस शासक के समय माना जाता है? तो आदिल शाह प्रथम और उनके उत्तराधिकारी यानी कि इब्राहिम द्वितीय, आदिल शाह प्रथम और इब्राहिम द्वितीय के समय पे बीजापुर शैली अपने चरम विकास पर थी। सेकंड थर्ड क्वेश्चन है बेटा, नुजूम उल उलूम पांडुलिपि दक्षिणी शैली के किस कला केंद्र में चित्रित की गई? बेटा ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक ग्रंथ है नुजूम उल उलूम। जब भी हम दक्षिणी कला शैली को पढ़ते हैं तो इस ग्रंथ के बारे में जरूर पूछा जाता है। तो बेटा ये बीजापुर कला केंद्र में चित्रित की गई थी। चौथा है, दक्षिणी शैली का सबसे समृद्ध राज्य कौन सा था? दक्षिणी शैली का सबसे समृद्ध राज्य तो वो था गोलकुंडा। ठीक है बेटा, और गोलकुंडा वो वही वाली जगह है जो बहुत ज़्यादा फेमस थी, जिस पे जल्दी से कोई ऐसे आक्रमण करके उस किले को जीत नहीं पा रहा था, जिसको जीता था किसने लास्ट में? औरंगजेब ने। क्वेश्चन नंबर पाँच है यहाँ पे, दक्षिणी चित्रशैली का विकास कब हुआ? तो बेटा सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में सोलह सौ अस्सी ईस्वी तक। तो मतलब उत्तरार्ध जो था सोलहवीं शताब्दी का, और उससे सोलहवीं शताब्दी क्या काउंट होगी बेटा यहाँ पे पंद्रह सौ एक से लेकर के पंद्रह सौ निन्यानवे तक का जो टाइम पीरियड है, या सोलह सौ वाला जो टाइम पीरियड है वो सोलहवीं शताब्दी काउंट होगी। और उत्तरार्ध की बात हो रही है तो यानी कि पंद्रह सौ पिछहत्तर के बाद का समय सोलहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध होगा। जैसे आज के टाइम पे हम कहते हैं ना कि हम इक्कीसवीं शताब्दी में, लेकिन पीरियड जो चल रहा है वो क्या चल रहा है, वो चल रहा है दो हज़ार बाईस। तो अब दो हज़ार बाईस को हम बीसवीं शताब्दी तो बोलेंगे नहीं, इक्कीसवीं शताब्दी बोला जाता है।
तो इसी कारण सोलहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध यानी कि 1575 के बाद का समय, और ये चला फिर हमारा सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक यानी कि 1680 तक। अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, दक्षिणी शैली का विकास किन शैलियों के मिश्रण से हुआ? तो कौन कौन सी शैली के मिश्रण से हुआ? फारसी, तुर्की और मुगल शैली के मिश्रण से। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अहमदनगर चित्रशैली में महिला एवं पुरुष आकृतियों की वेशभूषा किसके समान चित्रित की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उत्तर भारतीय चित्रशैलियों के समान, जैसा उत्तर भारतीय चित्रशैलियों में ड्रेस बनाई गई वैसा ही अहमदनगर चित्रशैली में ड्रेस बनाई गई महिला और पुरुष की। अब उत्तर भारतीय शैलियों से यहाँ पर क्या संबंध है? उत्तर भारतीय शैली से मतलब है जो तुम्हारी पहाड़ी कला में ड्रेस बनी और जो तुम्हारी राजस्थानी शैली में आपको लहंगा, चुन्नी और आ, मतलब चोली के साथ चित्रित किया गया है महिलाओं को और पुरुषों को ऐसे पगड़ी और कुर्ता पजामा के साथ चित्रित किया गया है, तो वही वेशभूषा रही है यहाँ पे दक्षिणी चित्रशैली में महिला और पुरुष की। क्वेश्चन नंबर एट है बेटा, बीजापुर शैली की विश्वकोशीय रचना कौन सी है? तो मैंने क्या कहा था, बहुत ही ज़्यादा फेमस है नुजूम उल उलूम जो कि बनी है बीजापुर शैली में, और इसको विश्वकोशीय रचना बीजापुर की भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, संगीत से संबंधित ग्रंथ नौरसनामा किसकी कृति है? किसकी कृति से मतलब है कि इब्राहिम द्वितीय के समय ये कृति जो है वो बनाई गई, चित्रित की गई, लिखी गई, ठीक है। और ये संगीत से इसका संबंध था नौरसनामा। आपको पता होना चाहिए कि संगीत में जब भी कोई कला होती है तो उस कला में कुल रस कितने होते हैं, तो संगीत में क्योंकि कला है और ललित कला का एक पार्ट है तो इसके अंदर भी रस कितने होंगे, नौ रस होंगे। और नौ रस का प्रतिपादन किसने किया था? अभिनव गुप्त ने। क्वेश्चन नंबर टेन है बेटा यहाँ पर आपका कि रागमाला श्रृंखला कब चित्रित की गई? तो रागमाला चित्रित की गई 1590 में और इब्राहिम द्वितीय के समय, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है यहाँ पर आपका, बुखारा कलाकारों के द्वारा गुलिस्ता पांडुलिपि का चित्रण किस शैली में हुआ था? तो बुखारा कलाकारों की अगर बात होती है तो वो बुखारा कलाकारों का संबंध था अहमदनगर चित्र शैली से, ठीक है। और इन्होंने गुलिस्ता पांडुलिपि का चित्रण किया, कहाँ? अहमदनगर चित्र शैली में। क्वेश्चन नंबर बारह है, समृद्धि के सिंहासन नामक चित्र में कितने चरण हैं? तो सात चरण हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अहमदनगर शैली में चित्रित बारह चित्रों का मुख्य विषय क्या था? तो अहमदनगर शैली में बारह चित्र जो चित्रित किए गए थे वो युद्ध पर आधारित थे, युद्ध दृश्यों पर आधारित चित्र चित्रित किए गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बीजापुर चित्र शैली में, देखो वापस से नुज़ूम उल उलूम पे क्वेश्चन है, बीजापुर चित्र शैली में नुज़ूम उल उलूम पांडुलिपि ग्रंथ किस शासक के समय चित्रित किया गया? तो इब्राहिम द्वितीय के समय चित्रित किया गया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, नुज़ूम उल उलूम नामक सचित्र ग्रंथ में कितने चित्र संग्रहित हैं? तो इस ग्रंथ में टोटल आठ सौ छिहत्तर चित्र चित्रित किए गए हैं और ये खगोल विद्या पर आधारित एक ग्रंथ है। खगोल यानी कि ज्योग्राफी से रिलेटेड एक ग्रंथ है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, योगिनी चित्र में योगिनी को किस पक्षी के साथ चित्रित किया गया है? ये चित्र भी बहुत इंपॉर्टेंट चित्र है, इसके बारे में आप आगे जानोगे। तो इसके अंदर मैना पक्षी को चित्रित किया गया है महिला आकृति के साथ बात करते हुए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, दीवान हाफिज का चित्रण कब हुआ? तो चौदह सौ तिरसठ ईस्वी में दीवान हाफिज एक ग्रंथ है जिसका चित्रांकन किया गया। क्वेश्चन नंबर अठारह, बीजापुर चित्रशैली में रागमाला का अंकन किस शासक के समय किया गया? तो इब्राहिम द्वितीय। देखिए बीजापुर कला केंद्र राजस्थान पूरे दक्षिणी शैली का सबसे ज़्यादा मतलब फेमस कला केंद्र है, ठीक है। और इसके जो शासक हैं वो इब्राहिम द्वितीय हैं, जिनके समय पे ये शैली अपने चरम पर पहुंची। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, बगीचे में कवि नामक कृति किस शासक के समय की है? तो मोहम्मद अली के समय बगीचे में कवि नामक चित्र बनाया गया। क्वेश्चन नंबर बीस, समग्र घोड़े नामक चित्र में किस रंग की प्रधानता है? तो भूरे रंग की प्रधानता है बेटा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उड़ते सारस, शेर व चीनी बादलों का अंकन किस चित्र में किया गया है? तो समग्र घोड़ा एक चित्र है जिसके अंदर उपरोक्त चीजों का अंकन किया गया है। क्वेश्चन नंबर बाईस है बेटा, तारीफ हुसैन शाही ग्रंथ वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? तो भारतीय कला इतिहास मंडल पुणे में तरी तारीफ हुसैन शाही ग्रंथ सुरक्षित है। क्वेश्चन नंबर तेईस है बच्चे, पोलो खेलते चांद बीवी चित्र किस शैली का है? बहुत ही इंपॉर्टेंट चित्र है जिसको चांद बीवी पोलो खेलते हुए भी कहा जाता है और ये गोलकुंडा शैली का सबसे ज़्यादा फेमस चित्र है। और ये वाला चित्र क्वेश्चन नंबर चौबीस में दिया है कि पोलो खेलते चांद बीवी कहाँ पर संग्रहित है या सुरक्षित है? तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में आज की डेट में आप इसे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, दक्षिणी शैली के मुख्य केंद्र कौन से हैं? तो बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर और हैदराबाद, ये चार कला केंद्र हैं दक्षिणी शैली के जो हम पढ़ते हैं सिलेबस में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है बेटा, हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो किस शैली का चित्र है? बहुत इंपॉर्टेंट चित्र है बेटा ये भी, और ये हैदराबाद कला केंद्र से संबंध रखता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, गुलिस्ता पांडुलिपि के मूल चित्रों का अंकन किन कलाकारों ने किया? तो मैंने आपको बताया था, इससे पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है कि बुखारा कलाकारों ने बनाया है गुलिस्ता पांडुलिपि को, और कब बनाया है? तो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में बनाया है और अहमदनगर शैली में बनाया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, दक्षिणी चित्र शैली के विकास का समय क्या है? तो सत्रहवीं शताब्दी दक्षिणी शैली के चित्रों का विकास का समय है। मतलब कि सबसे ज़्यादा बढ़िया जो चित्र दक्षिणी शैली में बने हैं वो सत्रहवीं शताब्दी में बने हैं।
शुरू हुआ है बनना। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, दक्षिणी चित्र शैली का विकास किन शैलियों से माना जाता है? तो मुगल और फारसी शैली से दक्षिणी शैली के चित्रों का विकास या एक तरह से माना जाता है कि इन दो शैलियों के मिश्रण से ही दक्षिणी शैली जो है शुरू हुई। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, थर्टी है, निज़ाम मोहम्मद कुली कुतुब शाह दक्षिणी शैली के किस केंद्र से संबंध रखते थे? तो कुली कुतुब शाह का संबंध था गोलकुंडा कला शैली से। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, अहमदनगर चित्र शैली के चित्र का नाम लिखिए। तो इसके चित्र का नाम है सिंहासन पर बैठे राजा। ये वाला जो चित्र है वो अहमदनगर कला केंद्र पर बना है। इसके अलावा भी और चित्र हैं जो अहमदनगर कला केंद्र पर बने हैं, तो आप उनका नाम भी यहाँ पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, तारीफ ए हुसैन शाही ग्रंथ का चित्रण किस शैली में हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा अहमदनगर चित्र शैली में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है बेटा, बीजापुर शैली के दो चित्रों के नाम यहाँ पर आपको बताने हैं। तो कोई भी दो चित्र आप बता सकते हो, तो यहाँ पर दिया गया है आपको समृद्धि का सिंहासन और योगिनी। इसके अलावा भी आप कुछ कोई और भी चित्र के नाम यहाँ पर बीजापुर कला केंद्र से दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, गोलकुंडा पर विजय किस मुगल शासक ने प्राप्त की? तो मैंने इससे पहले आपको बताया था औरंगजेब ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, गोलकुंडा चित्र शैली के दो चित्रों के नाम लिखिए। तो गोलकुंडा शैली का चित्र है बगीचे में कवि और कुतुब शाह के सामने नृत्य। इसके अलावा भी आप कोई भी चित्र यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, जैसे चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र भी गोलकुंडा शैली से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे आपका यहाँ पे थर्टी सिक्स, राग हिंडोला क्या है? तो बेटा राग हिंडोला रागमाला परिवार की संगीत विद्या को दर्शाता है। आपको पता है ना छह राग होते हैं, तो छह राग में एक राग है राग हिंडोला। तो ये रागमाला परिवार में से संबंध रखता है और संगीत पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, राग हिंडोला की रागिनी पाठमिका, ये एक चित्र का नाम है और ये चित्र वर्तमान में कहाँ रखा हुआ है? तो बेटा ये राष्ट्र संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। थर्टी एट क्वेश्चन में बेटा आपसे पूछा गया है, हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का चित्र वर्तमान में कहाँ है? तो बेटा ये भी राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में ही सुरक्षित है। योगिनी क्या है? मैंने कहा था योगिनी पर आगे आपके लिए क्वेश्चन है। तो योगिनी क्या है? तो शारीरिक में भावनात्मक रूप से अनुशासित जीवन जीने वाली, योग में विश्वास करने वाली, बौद्धिक अन्वेषण करने वाली, सांसारिक बंधनों से मुक्त स्त्री को योगिनी कहा गया है।
ठीक है बेटा, तो ये है योगिनी की परिभाषा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है बच्चे? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी है आपका, दक्षिणी शैली के रागमाला चित्रावली के क्षेत्र का नाम बताइए। मतलब कि रागमाला चित्रावली दक्षिण शैली के किस कला केंद्र पर या किस क्षेत्र में, किस जगह पर चित्रित की गई है? तो बेटा बीजापुर शैली में चित्रित की गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, गोलकुंडा शैली के शुरुआती चित्र कौन से हैं? तो दीवान हाफिज एक ग्रंथ है जिसके अंदर आप गोलकुंडा शैली के शुरुआती चित्रों को देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, योगिनी चित्रण की विशेषता बताइए। जो एक चित्र है योगिनी, उसके बारे में बताना है। तो योगिनी चित्र में कलाकार को खड़ी आकृतियां बनाना अधिक पसंद था, ऐसा कहा जा सकता है। इस चित्र में योगिनी गले में लंबा दुपट्टा डाले, आभूषणों से सुसज्जित, बालों में जूड़ा बांधे मैना एक पक्षी है जिससे वार्तालाप करती चित्रित की गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, समग्र घोड़ा चित्र के बारे में बताना है। तो समग्र घोड़ा चित्र का चित्रण करते समय कलाकार ने घोड़े के अंदर अनेक आकृतियों को चित्रित किया है। इसके साथ ही साथ पृष्ठभूमि में भी अनेक असाधारण आकृतियां जैसे उड़ते हुए सारस, शेर, बादल, बड़े पत्ते वाले पौधे आदि चित्रित किए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में राग हिडोला की रागनी पाठ मशिका चित्र के बारे में आपको जानकारी देनी है। तो राग हिडोला की रागनी पाठ मशिका चित्र 1590 से लेकर के पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी के मध्य में बीजापुर शैली में चित्रित किया गया। यह चित्र वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इस चित्र में रागमाला परिवार की संगीत विद्या को दर्शाया गया है और चित्र के अंदर फारसी व मुगल प्रभाव देखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस बेटा, पोलो खेलते चांद बीबी, जिसको चांद बीबी पोलो खेलते हुए भी कहते हैं, मैंने आपको बताया है, इसके बारे में बताइए। तो इस चित्र को चांद बीबी पोलो खेलते हुए नाम से जाना जाता है। यह बीजापुर शैली का प्रसिद्ध चित्र है। चित्र में चांद बीबी को अन्य महिलाओं के साथ मैदान में पोलो खेलते हुए चित्रित किया गया है। दूर पृष्ठभूमि में आकाश का अंकन तथा क्षितिज पर, देखो बेटा अभी मैं आपको बताऊंगी क्षितिज क्या होता है। तो क्षितिज पर सुंदर छोटे भवनों व पेड़ पौधों व पहाड़ों का चित्रण किया गया है। यह चित्र वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। ठीक है, आज की डेट में आप इस चित्र को देख सकते हैं राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। तो अगर हम क्षितिज की बात करें तो बहुत दूर का एरिया आप एक तरह से समझ लीजिए कि हमारी आंखों का लास्ट, जहां तक हमारी आंखें किसी खुले मैदान में देख सकती हैं, तो वो वाली जो लाइन होती है ना, एक लाइन, जिस लाइन के ऊपर हमें आकाश दिखता है और धरती मिलती है, मतलब एक वो वाली लाइन जहाँ पर धरती हमें आसमान से मिलती हुई दिखाई देती है, उस लाइन को कहते हैं क्षितिज रेखा। ठीक है बेटा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, जिसके अंदर आपसे पूछा गया है कि बगीचे में कवि चित्र किस शैली से संबंधित है? तो ये गोलकुंडा शैली से संबंध रखता है। क्वेश्चन नंबर 47, दक्षिणी कला शैली किस कला क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो बेटा लघु चित्र शैली के अंतर्गत आती है दक्षिणी कला शैली। इसके अलावा राजस्थानी, मुगल, पहाड़ी, कश्मीर लघु चित्र शैली, ये सारी की सारी लघु चित्र शैलियाँ ही हैं। क्वेश्चन नंबर 48, दक्षिणी कला शैली के किस कला केंद्र पर सर्वाधिक सुंदर चित्र बने हुए हैं? तो गोलकुंडा कला शैली और बीजापुर कला केंद्र, दोनों जगह का नाम मुझे यहाँ पर देना चाहिए, सिर्फ गोलकुंडा नहीं, बीजापुर में भी बहुत ज़्यादा सुंदर चित्र बने हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, दक्षिणी कला केंद्र में कलाकारों ने किन रंगों का प्रयोग चित्रांकन में किया है? तो मुख्यतः खनिज रंगों का प्रयोग यहाँ पर कलाकारों ने किया है। और खनिज रंग कौन से होते हैं? वो रंग जिन्हें धरती से प्राप्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 50 है बेटा, दक्षिणी कला शैली का प्रधान केंद्र कौन सा माना जाता है? तो बीजापुर जो कला केंद्र है वो दक्षिणी शैली का प्रधान केंद्र है। सबसे पहले चित्रांकन जो था वो बीजापुर कला केंद्र में ही शुरू हुआ था और सबसे अच्छे और आ, मतलब और विभिन्न विद्याओं पर आधारित या विभिन्न रागमाला वगैरह पर आधारित चित्र जो बने हैं वो बीजापुर कला केंद्र में बने हैं। तो बेटा ये थे आपके 50 क्वेश्चन किस पर? दक्षिणी कला शैली पर। आशा करती हूँ बेटा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और क्वेश्चंस आपको बहुत पसंद आए होंगे और आपके boardexam में भी इसमें से कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो बेटा मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। और दोस्तों शिक्षा प्रवाह पर अगर आप पहली बार आए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।